SEO यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। DigiSkills के इस प्लेटफॉर्म पर आप सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन पे एक अलग से कोर्स फुल फ्लेज पढ़ेंगे, लेकिन इस सेशन के अंदर मैं आपको जेनेरिकली और ब्रॉडली SEO के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा कि SEO है क्या और कब कब हमें SEO की ज़रूरत पड़ती है और यूज़ करना चाहिए और इसके फ़वाइद क्या क्या हैं। लेकिन सबसे पहले ब्रीफली ज़रा नज़र डालते हैं कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन दर हकीकत है क्या चीज़। एक टेक्निकल सी टर्म है और हम में से अक्सर जो इस टर्म को नहीं जानते वो हमेशा कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई ये तो बड़ी कोई टेक्निकल टर्म है और हम ना इसको कर सकते हैं, ना इसको पढ़ने की ज़रूरत है, ना इसको समझने की ज़रूरत है। ऐसी कोई बात नहीं है। SEO is a simple thing. जब भी कोई यूज़र सर्च कर रहा होता है किसी कीवर्ड को, तो जो वेबसाइट उसके सामने अपीयर हो रही होती हैं ऑर्गेनिकली, एक तो होती है ना एड्स जो हमने पहले गूगल एडवर्ड्स में पढ़ी जिसमें पीपीसी का कॉन्सेप्ट यूज़ होता है, पे पर क्लिक का। तो SEO और पीपीसी में फ़र्क इतना है कि SEO है ऑर्गेनिक तरीके से यूज़र को अपनी वेबसाइट को दिखाना, जबकि पे पर क्लिक या पीपीसी जो होती है जो गूगल एडवर्ड्स के थ्रू हम करते हैं उसमें आप पेड तरीके से अपनी वेबसाइट या अपना पेज यूज़र तक पहुंचा रहे होते हैं। अब जब कंपैरिजन हो रहा होता है SEO और पीपीसी का, तो अक्सर लोग ये कहते हैं कि SEO is actually better than PPC और गूगल एडवर्ड्स पे पैसे ज़ाया करने से बजाय आप एक अच्छा SEO का करने वाला बंदा ढूंढ लें और वो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन करके आपकी वेबसाइट को ट्वीक करके आपके रिजल्ट ऑटोमेटिकली ऑर्गेनिक तरीके से मेन पेज के ऊपर ले आएगा या फर्स्ट रैंकिंग अंदर ले आएगा। बात उनकी भी ठीक है, लेकिन मेरा आपको एज ए डिजिटल मार्केटर ये सजेशन है कि आपने दोनों चीज़ों को हैंड इन हैंड लेके चलना है। जहाँ ऑर्गेनिक सर्चेज इंपॉर्टेंट है वहाँ एड ओरिएंटेड यानी पेड सर्चेज भी इंपॉर्टेंट है। जब आपने SEO सही तरीके से कर लिया, आपने you have cracked the nut के किस तरीके से SEO करना है अपनी वेबसाइट का, तो ऑटोमेटिकली आपकी रीच भी बड़ी होगी और आपका पेज मेन पेज पे आ रहा होगा। अक्सर जब भी हम कोई चीज़ सर्च करते हैं तो ज़रा गौर कीजिए, हम सबसे पहले उन वेबसाइट्स पे क्लिक करते हैं जो पहले पेज पे होती हैं और बिल्कुल टॉप पे आ रही होती हैं। अब उस टॉप पेज पे और टॉप रैंक पे पहुंचने के लिए जो कंपनीज हैं they have to spend a lot of time and a lot of energy in order to reach over there. तो जिस तरह मैंने कहा कि पे पर क्लिक भी आप यूज़ कीजिए और SEO की पावर को भी यूज़ कीजिए। SEO आपकी वेबसाइट को मोस्ट क्रेडिबल बनाता है, यानी कि आपकी website becomes the most relevant in the searches. जब भी कोई कीवर्ड सर्च कर रहा है तो चूंकि आपकी वेबसाइट ऑर्गेनिकली वहाँ अपीयर हो रही है तो इस वजह से यूज़र ये समझता है कि ये मोस्ट रेलेवेंट वेबसाइट है based on my keyword research, ठीक है। और इसके साथ जो दूसरी चीज़ है, जब आपकी वेबसाइट रेलेवेंट होगी तो यूज़र उसको क्लिक भी करेगा। तो SEO का दूसरा फ़ायदा क्या हो गया कि मोस्ट रेलेवेंट तो है ही है, लेकिन साथ साथ मोस्ट क्लिक्ड वेबसाइट भी बनती जा रही है। Again it is all for free. तो पे पर क्लिक में आप पे करके वो काम करवा रहे हैं, जब भी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की पावर को यूज़ करके आप ये तमाम चीज़ें फ्री के अंदर करें, यानी कि ऑर्गेनिक तरीके से करें।
इसके अलावा ज़रा थोड़ी सी नज़र डालते हैं कि चंद और मज़ीद बेनिफिट्स क्या क्या हो सकते हैं SEO के। सबसे पहले और सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि कुछ लोग हम में से ऐसे हैं कि जिनको एड्स पसंद नहीं है। आप अपने आप ज़रा गौर कीजिए कि आप मैच देख रहे हैं टीवी पे बैठे, दरमियान में एड्स चलना शुरू हो जाती हैं, बेशक वो आपकी फेवरेट प्रोडक्ट की ऐड हो, लेकिन अक्सर ये होता है कि आपको वो एड्स पसंद नहीं आती। इसी तरीके से इसी तरह के लोग डिजिटल Environment में भी एग्जिस्ट करते हैं जिनको एड्स पसंद नहीं होती। तो जब भी आप कुछ चीज़ टाइप करते हैं और ऐड ऊपर अपीयर हो रही होती है, तो हम में से अक्सर ऐसे लोग हैं कि जो उन एड्स को देख कर कहते हैं कि भाई इस पर तो मैंने क्लिक नहीं करना, let's scroll down and let's find out कि कौन कौन सी वेबसाइट जो है ऑर्गेनिक तरीके से अपीयर हो रही हैं। तो SEO उस चीज़ का आंसर है, क्योंकि आपकी वेबसाइट के साथ ऐड का लफ्ज़ लिखा हुआ नज़र नहीं आ रहा होता जिस तरह Google एडवर्ड्स की कैंपेन में होता है, तो इसकी वजह से वो लोग जिनको एड्स पसंद नहीं हैं वो आपकी वेबसाइट को अगेन मोस्ट रेलेवेंट भी समझेंगे और मोस्ट क्रेडिबल भी समझेंगे और फिर आपकी वेबसाइट पे क्लिक करेंगे। दूसरा बड़ा बेनिफिट SEO का है लॉन्ग टर्म वैल्यू। आपने इन्वेस्ट कर दिया SEO के अंदर, टाइम लगाया, टेक्निकल नॉलेज गेन किया, नॉन टेक्निकल गेन किया, दोस्तों से पूछा, खुद लर्न किया, लेकिन जब आपने एक वेबसाइट को रैंकिंग रिजल्ट के अंदर टॉप पे ला के छोड़ दिया तो वो वहाँ स्टे करती है कुछ अरसा। It doesn't go down again in ranking and searches ज़्यादा जल्दी। तो वो जो वैल्यू है वो the period of long term जो है वो अचीव होना शुरू हो जाती है। अब यहाँ आकर अगर आप अपनी वेबसाइट को अपडेट करना छोड़ देते हैं या SEO को आ, नहीं एम्बेड कर रहे होते ऑन अ रेगुलर बेसिस, तो फिर इवेंचुअली आपकी वेबसाइट जो है वो रैंकिंग में गिरेगी। लेकिन for a longer period of time आपकी वेबसाइट अपीयर हो रही होती है टॉप रिसर्चेज के अंदर, और जब भी कोई कीवर्ड टाइप करता है तो आपकी वेबसाइट उसके सामने अपीयर होती है। अच्छा, इससे आगे चल के देखें तो अगला जो मेन पॉइंट जो मेरे नज़दीक बड़ा इंपॉर्टेंट SEO का है वो ये कि ब्रांडिंग में आपको बहुत हेल्प करता है। अगेन जब आपकी वेबसाइट टॉप पे अपीयर होगी तो क्या होगा, आ, लोग ज़्यादा आपकी वेबसाइट पे क्लिक करेंगे, लोग आपकी वेबसाइट पे ज़्यादा क्लिक करेंगे, तो आपका ब्रांड, जो भी आपका ब्रांड जिस मर्जी प्रोडक्ट का है वो रेलेवेंट बनता जाएगा। इसी तरह जब भी कोई ऑटोमेटिकली तरीके से सर्च करेगा फॉर इंस्टेंस टी शर्ट की, तो the Google basically shows that particular website on top कि जिसकी क्रेडिबिलिटी, SEO की पावर, ये तमाम चीज़ें बिल्कुल ठीक हैं, और उस पर्टिकुलर वेबसाइट के टॉप पे होने की वजह से क्रेडिबिलिटी चूंकि बढ़ रही है तो ब्रांडिंग पावर भी जो है बड़ी स्ट्रॉन्ग होती जाएगी। लास्ट के अंदर दोस्तों pay per click versus SEO, इन दोनों में से आपको एज ए डिजिटल मार्केटर किस पे फोकस करना चाहिए, ये बहुत बड़ी डिबेट है। आज जैसा मैंने पहले भी कहा कि हम में से मेजॉरिटी लोग ऐसे हैं कि जो कहते हैं कि भाई सिर्फ SEO को यूज़ करो, पे पर क्लिक को छोड़ दो। मैं बिल्कुल ये सजेस्ट नहीं करूँगा। SEO is hard work, search engine optimization is not easy, it is hard work. Pay per click जो है वो it's convenient also, yes you do pay, लेकिन आपका वो तमाम जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो अचीव कर पाती है। तो आपने SEO को भी साथ लेके चलना है, पे पर क्लिक को भी साथ लेके चलना है। Digiskills का कोर्स जो है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का है, उसको आपने गौर से देना है और गौर से पढ़ना है ताकि आपके पास सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की टेक्निकल स्किल भी आ जाए और ये काम भी आप अपने तौर पे खुद घर पे बैठ के करना शुरू कर दें।